आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। आज के इस वीडियो में प्रेमानंद महाराज जी ने आपको बताया है कि दुख, चिंता और depression से मुक्त हो जाएँगे अगर आपने ये सुन लोगे। तो बिना देरी किए हम वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए हम अपनी वीडियो की तरफ़ चलते हैं।
अज्ञान, माना हुआ अज्ञान।
सरल हमारी प्यारी जो क्या है?
फैला लो जितना फैलाना, उतने दुख फैल जाएगा तुम्हारा।
कुछ
जितना संबंध फैलाते चले जाओ, उतने तो अज्ञान फैलता चला जाता है।
लिखना नहीं, इतना राधा राधा राधा।
अभी विदेश में आपका कोई और वहाँ पधारे अमेरिका में तो अभी भारत में आप रोना शुरू कर दोगे, दुखी हो जाओगे।
बार आप चला जारी राधा राधा।
क्या संबंध? संबंध जितना फैलाते चले जाओगे तो विनाशी संबंध फैलाया तो विनाश होगा, उसका दुख का अनुभव होगा।
राधा नाम की
माना हुआ अज्ञान, कर्म भी अज्ञान से ही तो हो रहा है।
साधनाओं
सारा का सारा खेल अज्ञान। भगवान का भजन करो, अज्ञान नष्ट हो जाए तो तुम्हारे मरने का दुख चला जाएगा, दूसरे के मरने का दुख चला जाएगा। अगर भजन करके अज्ञान को नष्ट नहीं किया तो दुख ही दुख है। छोटी छोटी वस्तु के नष्ट होने में दुख है। एक गाँव में पूरा परिवार बैठ के रो रहा था, बोले इनके एक भैंस थी, उसी दूध से काम चलता था, भैंस मर गई, पूरा परिवार वो ऐसे मानो उनके सर्वस्व नष्ट हो गया हो।
हम एक
अब गरीब आदमी उसी भैंस के दूध से काम चल रहा, क्या है?
इतना महिमा
माना हुआ संबंध, अपने सुख की वासना से संबंध, अपने सुख की वासना का नाश, तो मानो मेरा नाश।
जो बड़ी बड़ी आराधना
अब वो हाय हाय कर रहा, विनाशी सच्चिदानंद भगवान का अंश अपने स्वरूप को न जानने के कारण छोटी छोटी वस्तु, छोटी छोटी व्यक्ति, छोटे छोटे पदार्थ किसी क्रीड़ा में पराजित हो गया, शरीर को नष्ट कर दिया।
यह है दुर्लभ जनों
एक किसान की फ़सल नष्ट हो गई, शरीर नष्ट कर दिया।
और राधा नाम
कहीं फेल हो गया, वो शरीर नष्ट कर, मतलब कहाँ मान्यताएँ हैं, मान्यताएँ कहाँ हैं?
एक दिन आएगा।
अपने जीवन को कितना अमूल्य जीवन आप बना लेते हैं या कितना घटिया बना देते हैं, अज्ञान ही तो है।
कितना जन्मों के
अज्ञान के कारण एक सेल्फी में अपने प्राण दे रहे हैं लोग। हमारा अज्ञान हमारा नाश कर रहा है, हमें दुख दे रहा है, हमें परेशान कर रहा है, हमें depression में ले जा रहा है, हमें चिंता में ले जा रहा है, उसी को दूर करना है।
प्रेमा परम देयम
मस्ती अपने अंदर अपार है और हम मस्ती अपने अंदर की नहीं, हम बाहर से मस्ती चाहते हैं, इसीलिए हम परेशान हैं। अगर अपने अंदर की मस्ती जान जाओ ना प्यारे, तो कोई दुख है ही नहीं, कोई दुख नहीं, कोई दुख नहीं।
हम उनकी महिमा का क्या गान करें जो राधा
दुख आप मोल ले रहे हैं ना, आपका ये शरीर आपका था ना है और न रहेगा।
राशि हैं, जो सट में रहकर पहर से
किसका प्रश्न था? आप देखिए, आपका ये शरीर पहले था क्या?
की महिमा का कौन?
पहले अब कितनी आयु है आपके शरीर की?
केवल तवैकम श्री राधे
बावन। बावन वर्ष पहले शरीर नहीं था, और पता नहीं बावन मिनट, बावन सेकंड या बावन दिन या बावन महीने, कुछ पता नहीं कितने दिन टिकेगा ये।
तवैकम।
और ये है नहीं, रोज का रोज नष्ट हो रहा है।
समस्त कर्म भस्म कर कोई अपराध होगा
अब यही हमारा नहीं है तो फिर और कौन हमारा हो गया?
होकर के उसके
जब यही हमारा नहीं, आपको विश्वास है कि आपका नहीं है?
समय को जो हमारे ब्रजवासी
है? ये आपका शरीर आपका नहीं आपको पता है।
लाडले लाडले ऐसा सौभाग्य
लेकिन प्यार तो बहुत है इस शरीर से, एक अपनापन इतना ज़ोर का है कि शीशा देखने पे लगता है मैं नहीं लगता है।
चल रहा
भाई यही दुख देता है, यही जन्म मृत्यु का कारण है।
नहीं चल सरल राधा नाम सुधा राधा राधा राधा।
और इसी से संबंधित पुत्र, पति, रिश्ते, नाते कितने संबंध हैं और ये सब मरण धर्मा है।
अवसर मिल गया।
ये भी पता है आपको?
और ये अक्षरों साधनाएँ है
दिमाग में दिमाग में रख लो कि हम आए कहाँ हैं। जैसे जानकारी करना है कि भाई आपका आया, इसका नाम है मृत्यु लोक, सब मरेंगे।
कोटि साधनाएँ हे हो जाए, ऐसा फल मिल
और जिनसे आप अपनापन करना चाहिए उनसे शायद हुआ है कि नहीं? अगर उनसे हुआ होता तो जिनसे अपनापन किया है इनके बिछुड़ने पर आपको दुख नहीं होता।
आराधना लेके प्रकट होगा।
भगवान ने आदेश किया, जननी जनक बंधु सुतदारा, तनुधन धाम सुहृद परिवारा, सबकी ममता ताग बटोरी, मम पद मन ही बाँध बरडोरी।
होगा। साधनों से उदाहरण राधा नाम सत्य चित्त हो वो प्राप्त होता है जो किसी और से नहीं।
अभी खत्म हो जाए रोना, दुख खत्म हो जाए, कुछ नहीं। किसके प्रति रोना? ऐसा खिलौने हैं हमारे आपके जितने ढांचे हैं, ये माया के खिलौने बिगड़ेंगे।
राधा नाम वही साधना भी
एक तरफ़ कुम्हार के बर्तन जैसे फूटते रहते हैं तो एक तरफ़ उसकी चाक चलती रहती है और दूसरी तरफ़ आवे में तपते रहते हैं। तो सृष्टि, पालन और संहार तीनों क्रियाएँ मेरे भगवान की बराबर हो रही हैं।
आगत मन चतुरा श्री लीला जी
कहीं जो है मंगल बधाइयाँ बज रही हैं तो कहीं आंसुओं की झड़ी लगी है, वियोग मर गया है कोई, कहीं हाहाकार मचा हुआ है तो कहीं नृत्य हो रहा है तो कहीं कोई खान पान की मौज मस्ती, देखो ना पूरे संसार का, और है कुछ नहीं।
समुद्र करने के लिए। हम एक क्षण हमारा तन मन दो
ये एक विशद फ़िल्म है, एक विशद बड़ी फ़िल्म है जीवन की।
तन
वो तीन घंटे में खत्म हो जाती है, साठ वर्ष में, सत्तर वर्ष में, अस्सी वर्ष में, लेकिन टोटल झूठी
का। आपको वृंदावन की महिमा संसारिकता है।
फ़िल्म झूठी होती है ना। अच्छा, इस फ़िल्म में आप ही डायरेक्टर है, आप ही हीरो है, आप ही हीरोइन है, आप ही विलियन है, आप ही पर्दा है, आप ही पूरी शूटिंग है, आप ही एक ही है और अपने आप को विविध रूपों में प्रकाशित करके खेल रहा है और अपने आप को समेट लेता है।
अनंत
एक ही, एक हम बहुश्यामा, बहुश्यामा एक हम, बड़ा विचित्र खेल है।
हुई
जैसे हम फ़िल्म देखते हैं तो दुखी सुखी होते हैं, पर हमको अंदर से ज्ञान होता है झूठी है, इसलिए हम बाहर मुस्कुराते हुए निकलते हैं।
साधन वरिष्ठ तो बरसंत में अद्भुत
पर इस फ़िल्म का ऐसा मतलब आकर्षण है कि ये झूठी नहीं लगती, ये सच्ची लगती है।
हो रही काम है। यही यही चिदानंद
शास्त्र कह रहा और प्रायः सब लोग जानते हैं, जब गाँव में शव यात्रा करते हैं ना लेकर के, तो बोलते हैं ज़ोर से, राम नाम सत्य है, सत्य बोलो मुक्ति है, ऐसा बोलते हैं ना।
अमृता है। भूतल पर द्वारा प्राप्त होना
तो सत्य क्या सब लोग जानते हैं? भगवान सत्य है, भगवान का नाम सत्य है, लेकिन वो थोड़ी देर के लिए, फूंकने तक के लिए <laughs> जाओगे, फिर यही संसार सत्य है। इसलिए हमें दुख लगता है क्योंकि हम जिस जिससे संबंध रखते हैं। देखो अभी जैसे सूचना मिले ना कि अभी मथुरा में एक्सीडेंट हो गया, दस लोग मर गए, तो आप उस आदमी के ऊपर नाराज़ हो गई कितना बढ़िया बात चल रही थी, बीच में आके दस लोग मर गए।
इसलिए सब है।
नहीं, उसमें एक आपके फूफा भी थे। अब आपको, अब आप, क्योंकि आपका रिलेशन निकल आया, संबंध निकल आया। पहले दुख नहीं था। संबंधी, अब वो सत्संग में मन नहीं लगेगा, अब ये लगेगा मुझे जाना चाहिए, मेरा कोई। अगर अपना संबंध ना हो और पचास लोग मर जाते हैं, सूचना मिलती तो आपको क्या फ़र्क पड़ता है? आप कहोगे, यार, इतने सत्संग में काहे को विक्षेप डाल लो अगर उसमें कोई एक दूर का भी है तो आपका चित्त खिंच जाएगा। मतलब संबंध ही आपके दुख का कारण है। तो वो संबंध हम अविनाशी हैं हम। हमारा संबंध सीधे भगवान से है। ममैवांशो जीव लोके जीव भूतासना। अब हम उसको भूल करके अपने को स्त्री पुरुष मानकर जगत में फंस गए। भाई यही अध्यात्म से सुधारना, अगर सुधर जाए तो जीवन मुक्त, और नहीं तो भैया फिर ये तो पुनरपि जननम, पुनरपि मरणम, पुनरपि जननी, जठरे शयनम, ये खेल तो चल ही रहा है और हर सेकंड हमारी आयु से जा रहा है। जब लोग बर्थडे मनाते हैं तो हमें लगता है इनको रोना चाहिए। नहीं रोना चाहिए। है? एक साल चला गया ज़िंदगी से, एक साल ज़िंदगी मतलब बारह महीना चले गए, बारह महीना। एक श्वास कितनी कीमती है वो तब समझो जब आखिरी श्वास हो और आप कह दो कि साठ वर्ष की कमाई पूरे जीवन की हम आपको देते हैं, दो श्वासें बढ़ा दो, नहीं बढ़ेगी। इतनी कीमती श्वासों में तुमने भगवान का सुमिरन नहीं किया, तुमने परोपकार नहीं किया, भगवत चिंतन नहीं किया। अब क्या रोज का रोज श्वासें जा रही और खुशी मनाने वाली बात हमारी समझ में ले आती कि किसी की जेब कटे और वो नाचे, ऐसा हो सकता है? मतलब एक लाख रुपया तुम्हारी जेब में थे और किसी ने तुम्हारे दस हज़ार रुपए काट लिए तो आप नब्बे हज़ार में नाचेंगे? तो यही तो बात है, तुम्हारे जीवन के बारह महीने काट लिए गए गए, तुम नाच रहे हो। तुम्हें सोचना चाहिए कि यार मेरे जीवन का लक्ष्य क्या है। बारह महीना तो चले गए, अगला बारह दिन है कि नहीं है? तो लोग बड़े मतवाले हैं। हम कह रहे हैं मनाओ, भगवान नाम कीर्तन करके मनाओ, सत्य वस्तु को जोड़ करके मनाओ, असत्य वस्तु में क्या? अब बोले आज पार्टी जन्मदिन की मदिरा मांस और इस तरह का व्यवहार, तो एक साल चला गया जीवन का और समय बर्बाद कर रहे हो, मृत्यु नजदीक आ रही, मनुष्य जीवन हटा तो सुअर कुत्ता गधा पता नहीं क्या बनना पड़ेगा। नहीं, ये लोग ऐसे कलयुगी हैं कि ज़िंदा भूंज के खान जाएँगे। अरे यार लोग ज़िंदा जला के खाते हैं, सरिया ऐसे टांग दियो, पैर बाँध दियो, नीचे आग लगा के भूंज के ऐसे। तो मनुष्य जीवन तो बड़ा सुखमय जीवन है, इसमें भजन कर लो, कम से कम इतना भजन कर लो कि अगला हमारा जन्म मनुष्य ही को हो यार। हम सुअर कुत्ता तो न बने, मुर्गा मुर्गी तो न बने। तो बहुत अगर इस जन्म में तुम ये सब खा पी रहे हो और गंदे आचरण कर रहे हो तो फिर तुम्हें वही बनना पड़ेगा, वही कटना पड़ेगा, वही सब भोगना पड़ेगा। तो ये जो दुख हो रहा है अज्ञान के कारण हो रहा है भाई, हमारी प्रार्थना है नाम जप करो, भगवान से प्रार्थना करो कि वो आपको ज्ञान दे जिससे आपका ये माना हुआ दुख नष्ट हो जाए। जैसे स्वप्न में है ना, हमें कोई लाठी से पीट रहा हो, अब क्या उपाय है? फ़ोन करके हम पड़ोसी सब इकट्ठा कर ले, पुलिस इकट्ठा कर ले, तो जो स्वप्न में पीट रहा है हम बाहरी उपाय से उसे बचा सकते हैं क्या? अब कोई बताओ, कुछ भी कर लो बाहर से कुछ नहीं बना, एकमात्र उपाय बचाने के उसे जगा दो, बस जो भी जगह है सब खत्म हो गया। तो इस संसार का जो दुख है कुछ भी उपाय कर लो मिटा नहीं सकते आप, क्योंकि उमा कहूं मैं अनुभव अपना, सत हरि भजन जगत सब सपना, मोह निशा सब सुवन हारा, और देखे स्वपन अनेक प्रकारा, ये जग जामिन जागे जोगी, परमारथी प्रपंच वियोगी। जब जाग गया तब सोना क्या, जब समझ गया तो रोना क्या, समझ गया तो रोला क्या। अभी हम लोग स्वाप्निक जगत में फंसे हुए, इसलिए भगवान का आश्रय लो, नाम जप करो और सत्संग सुनते रहो, तो इस दुख से निवृत्ति हो जाएगी। नहीं बड़ा कर्म जाल फंसा हुआ है।
डेढ़ साल से सत, सत्संग सुन रही है आपका मैं डेढ़ साल हो गए। depression में जाते जाते मैं बच गई।
हाँ, सत्संग बचा तो लेगा ही, सत्संग तो बचा लेगा, अगर धैर्य से सुनो तो आवागमन से बचा लेगा। बड़े भाग पाइब सत्संगा और बिना ही प्रयास हो भव भंगा। सत्संग मात्र आपको आवागमन से बचा लेगा अगर ध्यान से सुनो और उसे पकड़ लो तो।
भगवान की पूजा करने की इच्छा नहीं होती भोग नहीं लगा रही हूँ मैं ढाई साल।
भगवान के, भगवान को भोग की जरूरत नहीं, वो पूरे विश्व को भोग पवा रहे। भगवान को जरूरत है आपके अपनेपन की, और उसके लिए हमें चाहिए स्मरण, सतत स्मरण। तो नाम जप करो जितना आपसे बन सके, नाम जप करो। नाम जप जो आपको प्रिय लगे, राम कृष्ण हरि राधा राधा, जो नाम प्रिय लगे खूब नाम जप करो। नाम जप से सब ठीक हो जाएगा, सब दवाई एक है। जासु नाम भव भेषज हरन घोर त्रैशूल, जिनका नाम दैहिक दैविक भौतिक तापों का नाश करके इस संसार चक्र से पार होने के लिए अमोघ औषधि। जासु नाम भव भेषज, खूब नाम जप करो, खूब देख लेना, आप आनंदित हो जाएंगे।
मैं आशा करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, सब्सक्राइब के पास वाले बेल आइकन को प्लीज़ क्लिक कर देना ताकि मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको मेरी ये वीडियो वाली वीडियो कैसी लगी। Thank you everyone, thanks for watching, bye.